Hello and good morning all of you. Daily news के परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यह वीडियो SSC MTS के प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन है और यह पार्ट नौ है। अब तक आठ पार्ट आ चुका हुआ है। प्रत्येक पार्ट में पच्चीस क्वेश्चन रहते हैं। जो अगस्त 2019 में SSC का एग्जाम में जो आया हुआ था वो क्वेश्चन रहता है, उसका विस्तृत रूप से पूर्ण विवरण दिया जाता है, जिससे आपको क्वेश्चन का पैटर्न का पता लग जाता है कि SSC MTS में किस प्रकार का क्वेश्चन आता है। और यह लेटेस्ट क्वेश्चन है, जिसके कारण आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आयोग कैसे अपने क्वेश्चन को चेंज करता है, किस टाइप का क्वेश्चन आयोग में अब आ रहा है। तो चलिए देखते हैं आज के पच्चीस क्वेश्चन को। इससे आपको निश्चित तौर पर अंदाज़ा लगेगा कि आपको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है और आपका प्रिपरेशन जो किया वो अच्छा है या नहीं है। इससे पहले बता दें कि आप हमारे टेलीग्राम पर टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं, फेसबुक पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ना किए होंगे तो उसको सब्सक्राइब कर लेंगे। आज का पहला question, lessons life taught me un unknowingly, यह किस अभिनेता का एक आत्मकथा है? यह एक ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है lesson life lesson life taught me unknowingly. यह किस अभिनेता का नाम है? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब है, देखते हैं सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी अनुपम खेर। अनुपम खेर एक बॉलीवुड के अभिनेता हैं। इनकी यह पुस्तक है। इस पुस्तक को उन्होंने कब लिखा था? तो 2019 में यह पुस्तक रिलीज हुई थी। 5 अगस्त 2019 में यह पुस्तक रिलीज हुई थी। यह पुस्तक रिलीज हुई उसके बाद उन्होंने एक कॉपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी साझा किया हुआ था, दिया हुआ था। इसका प्रकाशन पेंगुइन, इसका प्रकाशन जो हुआ था पेंगुइन रीडन हाउस के द्वारा हुआ था इसका प्रकाशन। और अनुपम खेर की एक और पुस्तक है, ये तो उनकी ऑटोबायोग्राफी है, लेकिन एक उनकी और पुस्तक है the best thing about you is you, the best thing about you is you, ये भी अनुपम खेर की एक पुस्तक है। हो सकता है इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आ सके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा किया गया था? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखना आपका सही जवाब क्या होता है। और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी चंदेल शासकों के द्वारा इसका निर्माण किया गया था, कंदेरिया महादेव का। इस यह जो है यह मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश का एक गांव है खजुराहो, इसी खजुराहो गांव में यह मंदिर है, कंदरिया महादेव का मंदिर। अब कंदरिया महादेव, कंदरिया का मतलब होता है गुफा, कंदरिया का मतलब होता है गुफा, और महादेव का मतलब हो गया शिव, यानी गुफा में जो शिव है इनका ये, यानी यह जो गुफा है, यह जो मंदिर है, ये भगवान शिव को समर्पित मंदिर है। इसका निर्माण अंदाज़ा लगाता है कि एक हज़ार पच्चीस से एक हज़ार पचास के बीच में इसका निर्माण हुआ होगा। और इसके निर्माता जो चंदेल शासक थे कैसा राजा यशोवर्मन, उन्होंने इसका निर्माण कराया हुआ था। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन, पिकल में निम्नलिखित में से किस रासायनिक यौगिकों को परिरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है, परिरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है पिकल में। चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब क्या है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी सोडियम बेंजोएट। सोडियम बेंजोएट का योग किया जाता है किसके लिए? रासायनिक यौगिकों को परिरक्षक के लिए, यानी बचाने के लिए कि वो नष्ट न हो। सोडियम बेंजोएट, यह सोडियम बेंजोएट जो है यह बेंजोइक एसिड, बेंजोइक एसिड का सोडियम साल्ट है। सोडियम बेंजोएट का फॉर्मूला होता है C six H five C double O N A. चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है, भारत सरकार के लिए बैंकर के रूप में कौन कार्य करता है? जैसे हम लोग को बैंक की जरूरत पड़ती है तो हम किसी बैंक पे जाते हैं, उसी तरह भारत सरकार को अगर बैंक की जरूरत पड़े तो वह किस बैंक, यानी भारत सरकार का बैंक कौन है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब होगा, निश्चित तौर पर आप समझ पा रहे होंगे कि आपका सही जवाब क्या होगा। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन दो, यानी reserve bank of India, RBI जो है यह भारत सरकार का बैंक है। इसे बैंकरों का बैंकर भी कहा जाता है। इसे केंद्रीय बैंक या भारत का केंद्रीय बैंक है। केंद्रीय बैंक का मतलब जो भी बैंक है, बैंकों का संचालन यही करता है। भारतीय अर्थव्यवस्था को नियंत्रित आरबीआई के द्वारा ही किया जाता है। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। जब इसका स्थापना हुआ था उस समय इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में था, लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस, दो साल बाद इसका हेडक्वार्टर कोलकाता से मुंबई चला गया और आज भी इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास। आरबीआई मुद्रा जो होता है मुद्रा का नोट करता है, फॉरेन करेंसी सबका संचय आरबीआई के द्वारा ही होता है। आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच, मौलिक अधिकार किस भाग में है? ये क्वेश्चन ऐसे होता था आपको ज़्यादा समझ में आता कि मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में है, तब आप आसानी से इसका जवाब दे सकते हैं। और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन तीन, यानी आपका सही जवाब क्या हो जाएगा ऑप्शन तीन, यानी पार्ट थ्री, भाग तीन में मौलिक अधिकार है। संविधान का भाग वन जो होता है ये भारत और इसके, भारत और इसके राज्यों से है, भाग दो में नागरिकता है, भाग तीन में मौलिक अधिकार है। तो भाग तीन में पढ़ेंगे हम लोग मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से लेके अनुच्छेद पैंतीस, ये सब मौलिक अधिकार से रिलेटेड है। अभी जो हमारे संविधान में है छः मौलिक अधिकार, मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन एक मौलिक अधिकार को हटा दिया गया, अभी छः मौलिक अधिकार है। पहला मौलिक अधिकार है समता, यानी समता यानी समानता का अधिकार, समानता का अधिकार है। यह अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अठारह तक है। समता यानी स्वतंत्रता का अधिकार है, यह अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक है।
दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार है अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 तक। तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो आपको पता होगा कि 14 साल से कम के जो बच्चे होते हैं, तो ये है अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24। चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यह अनुच्छेद 25 से अनुच्छेद 28। पांचवा है शिक्षा और संस्कृति का अधिकार, यह है अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30। सॉरी, ये छठा हो गया, अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 3। तो ये हमारा कुछ मौलिक अधिकार था जो आसानी से आप उसको देख लिए और आसानी से इसको समझ लिए। चलिए आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः, उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति किस दिन होती है? उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन संक्रांति किस दिन होती है? चलिए देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन चार, यानी ट्वेंटी फर्स्ट जून, इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन। अगर यही आपको दक्षिणी गोलार्ध बोलता था तो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता, इक्कीस या बाईस दिसंबर होता है इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हो सकता है कि इसमें उत्तरी पूछे तो अगले में दसवीं पूछ सकता है। कोबालिन विटामिन किसका वैज्ञानिक नाम है? किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम है कोबालिन? वैज्ञानिक नाम कोबालिन है किस बीमारी का? चलिए देखते हैं इसका सही जवाब होगा। इसका सही जवाब क्या होता है इसको हम देखते हैं, और इसका सही जवाब हो जा रहा है ऑप्शन तीन, यानी vitamin B twelve. Vitamin B twelve का केमिकल नाम या साइंटिफिक नेम क्या होता है? कोबालिन। कुछ ऐसे भी विटामिन है जिसका मैं नाम बताता हूँ, जैसे विटामिन ए। आप विटामिन ए बोलते हैं, इसका रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमीन। विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन डी का नाम होता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन ई का नाम होता है टेकोफेरॉल और विटामिन के का नाम होता है फिलोक्विनिन। ये हो सकता है जिससे इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का नाम पूछ रहा है, अगले में आपसे विटामिन सी का नाम पूछ ले, विटामिन डी का नाम पूछे, तो आप विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सा एसिड स्रोत जोड़े सही ढंग से मेल खाते हैं? यानी आपको चार एसिड का नाम दिया हुआ है, इसको बतलाना है कि कौन इसमें सही है, और आपका सही जवाब हो जाएगा option two citric acid lemon, ये इसका सही जवाब है। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नौ कहता है वर्ष 2020 के स्कोच मुख्यमंत्री पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? वर्ष 2020 का स्कोच मुख्यमंत्री पुरस्कार के किसे सम्मानित किया गया? तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन तीन, वाई एस जगन मोहन रेड्डी, यह आंध्र प्रदेश के सीएम हैं। इन्हें 2020 का स्कोच मुख्यमंत्री पुरस्कार से नवाजा गया है।
इन्हें यह पुरस्कार जो है स्कोच समूह के अध्यक्ष समीर कोचर ने इन्हें यह पुरस्कार दिया हुआ। यह पुरस्कार जो है परियोजना, राज्य में जो परियोजनाएं चलाई जाती हैं तो इन्होंने आंध्र प्रदेश में 100 से ज़्यादा परियोजनाएं चलाई। फिर वहाँ का प्रशासन काफ़ी कुशल तरीका से इन्होंने प्रशासन पारदर्शिता दिखाया, इसी कारण इन्हें यह पुरस्कार मिला। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10, भारत के केंद्रीय सरकार में सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली की देखरेख के लिए कौन सा विभाग नोडल विभाग है? यानी वित्तीय जो प्रबंधन होता है, जो सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन, इसकी देखरेख का कौन सा विभाग इसका देखरेख करता है? और इसका सही जवाब हो जाएगा option A, department of expenditure इसका देखरेख करता है। और यह डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, यह मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस के अधीन आता है, इसी के अधीन कार्य करता है कि सरकार का क्या खर्च हो रहा है, क्या आय हो रहा है, ये सब की देखरेख करता है। क्वेश्चन नंबर 11, समुद्री जल से नमक किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? यानी समुद्री जल तो आपको पता होगा कि वह नमकीन होता है, खड़ा जल होता है, तो इससे नमक को कैसे प्राप्त किया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन 3, इवेपोरेशन। इवेपोरेशन का मतलब क्या होता है? वाष्पीकरण। जैसे समुद्र का तो पानी आता है, लहर बन के समुद्र का पानी आता है, तो समुद्र का पानी यहाँ पर किया, यहाँ पर बांध बना दिया जाता है, यहाँ पर बांध बना दिया जाता है। ये पानी आए तो इधर से क्रॉस करके चला जाए, लेकिन इधर से पानी वापस नहीं आए, तो पानी यहाँ से वापस जब नहीं जाएगा तो यहीं पर पानी जम जाएगा, पानी जम जाएगा। उसके बाद वाष्पीकरण, सूर्य के प्रकाश से यह पानी धीरे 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 सूख जाएगा और नमक यहाँ पर बच जाएगा। इसी को वाष्पीकरण कहा जाता है और इसी प्रक्रिया का यूज किया जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12, मोथ की मस्जिद किसके शासनकाल में बनाई गई थी? मोथ की मस्जिद जो है यह किस राजा के शासनकाल में बनाई गई थी? उस राजा का नाम बताना है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन 2, सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी के शासनकाल में इसे बनाया गया था मोत की मस्जिद। इसे मस्जिद मोत के नाम से भी जाना जाता है। सिकंदर लोदी के प्रधानमंत्री थे जिनका नाम था मियाँ मियाँ भोइया। मियाँ भोइया जो थे इन्होंने इसका निर्माण 1505 में करवाया हुआ था। इसका निर्माण दिल्ली में हुआ था। यह आज भी दिल्ली में ही है मोथ की मस्जिद। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। हरगोविंद खुराना, डॉक्टर हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया था? डॉक्टर हरगोविंद खुराना इन्हें किस क्षेत्र का नोबेल दिया गया था? तो आप डॉक्टर हैं तो आपको पता ही चल जाएगा कि इनका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए मेडिसिन के क्षेत्र में इन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया था। 1968 में इन्हें नोबेल मिला हुआ था। ये ऐसे थे, ये पेड़ के नीचे पढ़ाई करते थे। 1968 में इन्हें नोबेल मिला। इन्होंने पहला कृत्रिम जीन की खोज की हुई थी या प्रोटीन संश्लेषण, इसके लिए इन्हें जेनेटिक कोड और प्रोटीन संश्लेषण के लिए इन्हें नोबेल मिला हुआ था। इन्हें उन्नीस सौ अड़सठ का जो नोबेल बाकी दो लोगों के साथ, उस साल टोटल मतलब मेडिसिन में तीन आदमी को मिला हुआ था। एक तो हरगोविंद खुराना थे, बाकी दो आदमी थे, एक थे रॉबर्ट डब्ल्यू हॉली और दूसरा थे मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग। इन दोनों को भी इनके साथ मिला हुआ था। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत के संविधान द्वारा किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करती है, यानी भारत की संविधान हमें किस प्रकार की नागरिकता देती है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसको आप अच्छे से पढ़ के आप समझ सकते हैं और इसका सही जवाब बता सकते हैं। और इसका सही जवाब हो जाएगा सिंगल सिटीजनशिप, यानी एकल नागरिकता का प्रावधान हमारे संविधान में किया गया है। हमारे संविधान के भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में नागरिकता का प्रावधान है। और हमारी नागरिकता क्या है? एकल नागरिकता। यानी भारत में आप किसी भी राज्य में रहें, राज्य की कोई नागरिकता नहीं है, एक ही नागरिकता है वह भारत के। यानी भारत के एक राज्य से आप दूसरे राज्य में चले जाएंगे, आप भारत के ही नागरिक कहलाएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चारूपालम झुकाव का गांव किस मंदिर के पास स्थित है? चारूपालम झुकाव का गांव जो है यह किस मंदिर के पास स्थित है? और आपका सही जवाब हो जाएगा option C, Raj Rajeshwar temple, Raj Rajeshwara temple के पास स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, पौधों के बीच के नंगे जमीन को भूसों की तरह कार्बनिक पदार्थ की एक परत के साथ कवर किया जाता है। यह मिट्टी की नमी को बनाए रखने में मदद करता है। इस प्रक्रिया को पहचाने कि इस प्रक्रिया का क्या नाम है? इस प्रक्रिया का नाम है मल्चिंग। इसमें क्या किया जाता है, मिट्टी का जो नमी होता है, मिट्टी की नमी को बनाया रखा जाता है। इसके लिए क्या जाता है, यह जो मिट्टी होता है मिट्टी के ऊपर एक परत बना लेता है कि उसकी जो नमी बनाई होती है, मल्च जो होता है यह ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कोई भी पदार्थ हो सकता है। आगे चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह, खिलाफत समिति का गठन अली बंधुओं ने किस ईस्वी में किया हुआ था और कहाँ किया था? अली बंधुओं ने खिलाफत समिति का गठन, क्वेश्चन आपको ऐसे भी पूछ सकता है कि खिलाफत समिति का गठन किसने किया हुआ था, तो अली बंधु। अब कब और कहाँ किया हुआ था ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, बॉम्बे में इसका हुआ था उद्घाटन उन्नीस सौ उन्नीस में। खिलाफत बंधु सॉरी अली बंधुओं ने इसका निर्माण ये किया हुआ था समिति का। इसमें क्या हुआ था, मुस्लिम के विरुद्ध जो खलीफा पद समाप्त हुआ था उसी के अंग्रेज ब्रिटिश ने खलीफा पद को समाप्त करने के लिए बोला हुआ था, इसी के विरोध में यह आंदोलन चलाया गया था। दुनिया के सभी मुस्लिम चला रहे थे, इसी में भारत के मुस्लिमों ने इसका आंदोलन किया हुआ था। इसमें महात्मा गांधी ने भी सपोर्ट किया था।
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय सांविधिक आयोग 1928 का नेतृत्व किसने किया था? भारतीय सांविधिक आयोग 1928 का नेतृत्व किसने किया था? और आपका सही जवाब हो जाएगा option C, sir John Simon. Sir John Simon ने इसका नेतृत्व किया था। आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत लाभार्थी कौन है? यानी इसका लाभ किसे मिलेगा? प्रधानमंत्री श्रम प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। तो देखते हैं इसका लाभ किसे मिलेगा। इसका लाभ मिलेगा ऑप्शन 3, यानी people working in unorganised centre, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लोग काम करते हैं उन्हें इसका लाभ मिलेगा, या 18 से 40 वर्ष के लोगों को इसका लाभ मिलेगा। इसमें लोग अपनी इच्छा के अनुसार अपना पैसा प्रत्येक मंथ में जमा करेंगे, इच्छा नहीं, एक मतलब लिमिट है, एज के अनुसार पैसा जमा करना है। उसके बाद इन्हें रिटायरमेंट यानी 60 साल के बाद 3000 रुपये का इन्हें पेंशन मिलेगा। यह स्कीम है इसके अंदर। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20, हिंद स्वराज की किसके द्वारा लिखा गया? हिंद स्वराज के लेखक कौन हैं? उनका नाम बताना है। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है और फेमस व्यक्ति ही इसे लिखे हुए हैं, मोहनदास करमचंद गांधी एंड महात्मा गांधी ने इसका लेखक है हिंद स्वराज। हिंद स्वराज 1919 में महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज पुस्तक लिखी। कब लिखी? यह जब इंग्लैंड से साउथ अफ्रीका जा रहे थे, नाव से जा रहे थे, तो इसी नाव पर यह पुस्तक को इन्होंने लिख दिया। सोचिए, ये एक जगह से दूसरे जगह जा रहे थे, उस दौरान इन्होंने एक पुस्तक को लिखा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेशम वस्त्र उद्योग नहीं है? रेशम वस्त्र उद्योग नहीं है, नहीं है तो ऑप्शन 3 मिर्जापुर। मिर्जापुर तो नाम आप निश्चित तौर से ही जानते होंगे, वेब सीरीज चल रही है मिर्जापुर की। लेकिन ये मिर्जापुर किसके लिए फेमस था? वस्त्र उद्योग यहाँ पर नहीं है। मिर्जापुर भारत के यूपी राज्य में है, यहीं से भारत का मानक जो समय होता है यहीं से निर्धारित किया जाता है। आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में समान नागरिक संहिता की स्थापना की प्रदान करता है? यानी समान नागरिक संहिता की बात किस अनुच्छेद में की गई है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता की बात की गई है। समान नागरिक संहिता यानी जो भी नागरिक है सब पर एक ही कानून लगा गया, यानी पंथ निरपेक्ष, यानी धर्म के अनुसार उन पर कानून है। जैसे आज हमारा जो सिविल कानून है वो हिंदू के लिए अलग है, मुस्लिम का, उनके धर्म के अनुसार ही बनाया गया है कि सबका अपना अपना कानून होगा। तो ये समान नागरिक संहिता कहता है कि धर्म कोई भी हो, सबके लिए कानून एक ही होगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्र के ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बियों में इस्तेमाल किया जाता है? पनडुब्बी में या बड़े बड़े जो नाव होते हैं वो क्या होते हैं, पानी के नीचे चलते हैं और पानी के ऊपर क्या है क्या नहीं, पत्थर है कि क्या है, पहाड़ है, इसको देखने के लिए पेरिस्कोप का प्रयोग किया जाता है या पनडुब्बी।
जो ज़मीन के अंदर पानी के अंदर है उसकी पानी के ऊपर क्या हो रहा है उसको देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। यानी इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि छुप कर देखने में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है कि आप छुप जाएंगे इसको देख सकते हैं। पनडुब्बी में, युद्ध पोत में, इसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका नाम क्या है, इसका नाम बताना आपका सही जो इसका नाम क्या है, माफ़ कीजिएगा इसका इसमें आंसर नहीं आ रहा, चौदह चार नंबर था, नीचे चला जा रहा है। इसका नाम है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप इसे आप छुप कर देख सकते हैं, जो प्रेक्षक चाहे वो इसको छुप कर देख सकता है। पनडुब्बी में, युद्ध पोत में इसे लगाया जाता है ताकि हम अपने दुश्मन पर नज़र रख सकें। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस ईस्वी में उन्नीस सौ कहाँ पर हुआ था? 1975 में जो पहला क्रिकेट का विश्व कप हुआ था यह कहाँ हुआ था? 1975 में क्रिकेट का पहला विश्व कप कहाँ हुआ था? आपको सही जवाब बताना और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी इंग्लैंड में पहला क्रिकेट का विश्व कप हुआ था। यह पहली बार 1975 में हुआ था जब इतना बड़ा टूर्नामेंट हुआ था इंग्लैंड में, वनडे का सबसे बड़ा टूर्नामेंट हुआ था। यह सात से इक्कीस जून, सात जून से लेकर इक्कीस जून तक यह चला था और इसका विजेता वेस्ट इंडीज टीम था, यानी पहला विश्व कप वेस्ट इंडीज टीम जीते हुए थे। और इसमें सर्वाधिक रन ग्लेन टर्नर ने लगाया था, 333 रन। उस समय यह काफ़ी ज़्यादा रन रखता था। आज एक टूर्नामेंट हो रहा है उसमें 700-800 ही रन लग जा रहे हैं, लेकिन ये 333 1975 में बहुत ज़्यादा था। आगे चलते अगले क्वेश्चन की तरफ, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को किस नाम से जाना जाता है? संसद का ऊपरी सदन का नाम क्या है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्यसभा। राज्यसभा को सदन का ऊपरी सदन बोला जाता है या द्वितीय सदन बोला जाता है। लोकसभा को निचली सदन या प्रथम सदन या इसे जनता का सदन बोला जाता है। राज्यसभा को बड़ों का सदन बोला जाता है। ये राज्यसभा था। राज्यसभा के अभी अध्यक्ष, तो राज्यसभा के अध्यक्ष उपराष्ट्रपति हैं। तो जो उपराष्ट्रपति हमारे वेंकैया नायडू, यानी यही राज्यसभा के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा के सभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा की स्थापना तीन अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को राज्यसभा की स्थापना हुई थी। राज्यसभा में सदन के नेता रहे थावर चंद्र गहलोत और विपक्ष नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। पच्चीस क्वेश्चन का यह वीडियो था जो अप्रैल में SSC 2019 में जो क्वेश्चन आया था यही क्वेश्चन आया हुआ था। इस वीडियो को लाने का मकसद है कि आप क्वेश्चन को देखकर समझ लेंगे कि इसका अंदाज़ा लगा लेंगे कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है, और आप इसे प्रैक्टिस सेट के तौर पर भी कर लेंगे कि अगर आपने पढ़ाई किया हुआ है तो आप इसका प्रैक्टिस लगाएंगे कि आपने इसका कितना सेट सही किया, और जितना सही किया अगर कि, कि, जो गलत हुआ तो किस सेगमेंट में गलत हो रहा है, किस लेसन में गलत हो रहा है, तो उस लेसन को आप पढ़ लेंगे कि एग्जाम में अगर उससे क्वेश्चन आए तो आप गलत न करें।
आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप पर करंट अफेयर भी मिलता है, एग्जाम से नोटिफिकेशन, एडमिट कार्ड सब कुछ वहाँ पर मिल जाता है। और चैनल को सब्सक्राइब ना किए होंगे तो उसको निश्चित तौर पर सब्सक्राइब करेंगे, यह चैनल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।